और आज चर्चा का जो विषय है, शिव सूत्र पे आधारित अद्वैत अनुभूति और विद्या का संहार। विद्या संहार कहने का तात्पर्य क्या है और इस विद्या संहार का अद्वैत अनुभूति से क्या संबंध बनता है, तो इस विषय पे हम चर्चा आज करेंगे। यहाँ विद्या संहार कहने का क्या अर्थ है और अद्वैत अनुभूति का क्या अर्थ है? विद्या संहार और अद्वैत अनुभूति, जी हाँ, यही दो मुख्य विषय है और दोनों कैसे संबंधित है हम इसे समझने का प्रयास करेंगे। विद्या संहार कहने का तात्पर्य है विद्या का संहार। अब विद्या शिवसूत्र के अनुसार दो प्रकार की विद्या की चर्चा की गई है, विशिष्ट और अविशिष्ट, शुद्ध और अशुद्ध विद्या। इंद्रिय जनित विद्या, जो इंद्रियों से जो हम ज्ञान प्राप्त करते हैं उसे अशुद्ध विद्या माना गया है। लेकिन जब इंद्रियों की गति अंतर्मुखी हो जाए, मन बुद्धि उस आत्मा की ओर गमन करने लगे, उनकी दिशा आत्मा की ओर हो जाए, तो विद्या भी प्रकट होती है। लेकिन विद्या, अविद्या या अशुद्ध विद्या या शुद्ध विद्या, ये सारी चीज़ें एक बाधा मात्र ही है ब्रह्म अनुभूति में, अद्वैत अनुभूति में। शिव तत्व के ज्ञान में वो सब बाधा मात्र ही हमारे सामने आते हैं। इसीलिए जब तक अद्वैत अनुभूति ना प्राप्त हो जाए तब तक विद्या संहार नहीं होता। हम विद्या के ही कल्प और विकल्प में उलझे रहते हैं। तो यहाँ विद्या संहार कहने का तात्पर्य है, जैसा कि पिछले पिछले व्याख्यानों में हमने श्रवण किया, शरीरम हविहि ज्ञानम अन्नम, ज्ञानम अन्नम अर्थात शरीर को हवि बनाकर, शरीर को समिधा बनाकर ज्ञान यज्ञ में भस्म करना, स्वाहा कर देना। वैसे ही ज्ञानम अन्नम और उस हवन का जो अन्न है वो स्वयं ज्ञान है। वह ज्ञान जलकर भस्म होकर, वह ज्ञान जलकर भस्म होकर सत्य ज्ञान, अध्यात्म ज्ञान, अद्वैत ज्ञान का रूप धारण कर लेता है। तो यह अद्वैत ज्ञान क्या है?
ब्रह्म का बोध का रूप धारण करता है, लेकिन जो विद्या है, जो भी विद्या बुद्धि के आधार पर प्राप्त होती है, इंद्रियों और बुद्धि के आधार पर, वह सब ही इस अद्वैत अनुभूति में बाधा है। तो शरीरम हविहि और ज्ञानम अन्नम कहने का जो अर्थ है वह दसवें और शाक्त उपाय, शिवसूत्र के अंतर्गत जो शाक्त उपाय है उसका यह आखिरी सूत्र है, उसका यह आखिरी सूत्र है शाक्त उपाय और शिवसूत्र के अंतर्गत। तो इसका तात्पर्य है कि जैसे शरीर हवि ही लिखा गया, शरीरम हवि ज्ञानम अन्नम, वैसे ही अविद्या विद्या के संहार की बात कही जा रही है। और सूत्र क्या कहता है? सूत्र कहता है विद्या संहारे तदुत्त स्वप्न दर्शनम। जब तक विद्या का संहार नहीं होगा तब तक स्वप्न दर्शन रहेगा। स्वप्न दर्शन मतलब वैकल्पिक दर्शन, इंद्रिय जनित जो अनुभूतियां हैं, यह संसार भी स्वप्न के समान ही अनुभवगम्य है, लेकिन जागृत अवस्था में हम इसमें ज़्यादा सचेत रहते हैं, इसलिए हमें ये ऐसा भान होता है कि इंद्रियों के माध्यम से ये सब सारी चीज़ें प्रकट हो रही हैं। तो जो भी विद्या का विषय है, जब तक विद्या का संहार नहीं होता तब तक स्वप्न दर्शन चलता रहता है, अर्थात संसार की माया का दर्शन चलता रहता है। गो गोचर जहां लगमन जाई सो सब माया जानहु भाई। गो गोचर जहां लगमन जाई, जहां जहां इंद्रियां हमारी जाती हैं वहां वहां सब माया ही है, ऐसे बताया गया। तो इंद्रियों से जनित जो भी ज्ञान है वो विद्या अविद्या की श्रेणी में आता है, और जब तक ऐसी विद्याएं हैं और उनका संहार जब तक नहीं हो जाता है तब तक अद्वैत अनुभूति संभव नहीं होती। इसी को समझाने की यहाँ पर बात चल रही है। इसीलिए कहा गया यदा परम अद्वैतानुभव रूपाया विद्याया अनुत्थानम भवति तदा भेदनिष्ठस्य स्वप्नस्य दर्शनम भवति, अतएव योगी विद्यायाम सर्वदा अवहितो भवति। जब तक परम अद्वैत अनुभव रूप विद्या का उदय नहीं हो जाता, जब तक विशिष्ट विद्या का उदय नहीं होता, परम अद्वैत रूप अद्वैत अनुभव का जो विद्या है वो जब तक प्रकट नहीं हो जाता तब तक भेदनिष्ठ स्वप्न अर्थात विकल्प का दर्शन होता रहेगा। इसलिए योगी विद्या के अवधान अर्थात विचार में ही सदा मग्न रहते हैं, वो ब्रह्म विद्या की ओर ही अग्रसर रहते हैं, वो अद्वैत को ही समझने में लगे रहते हैं।
और यह जो विद्या है, जो बाह्य विद्या है, इंद्रिय और बुद्धि से संक, सं, संकलन जिस विद्या का हुआ है, संचय जिस विद्या का हुआ है, वह बाधा मात्र है, इसलिए उसका संहार, विद्या संहार जब तक नहीं होगा तब तक स्वप्न दर्शन चलता रहेगा। इसी सूत्र का कहने का अर्थ है कि जब तक विद्या संहार नहीं होगा तब तक स्वप्न दर्शन, विकल्प का दर्शन, सविकल्प की अवस्था बनी रहेगी। अभी कल ही किसी ने पूछा था कि सविकल्प समाधि और निर्विकल्प समाधि में अंतर बताइए। तो सविकल्प मतलब विकल्प के संग, विकल्प के साथ, विकल्प का दर्शन चलता रहेगा। जीव जो है वो सविकल्प बना रहेगा, निर्विकल्प नहीं हो पाएगा जब तक विद्या का साम्राज्य बना है, क्योंकि सारे विकल्प विद्या का आधार लेकर ही बनते हैं, सारे विकल्प विद्या का आधार लेकर ही अस्तित्व में आते हैं। इसलिए विद्या संहार, विद्या संहारे लिखा गया कि जब तक विद्या का संहार नहीं होगा तब तक स्वप्न दर्शन बना रहेगा, तब तक विकल्प दर्शन बना रहेगा, तब तक माया का दर्शन बना रहेगा। कहने का तात्पर्य ये है। फिर जाकर अद्वैत अनुभूति होगी। तो अब यह भी प्रश्न बनता है कि ऐसा क्यों है कि विद्या संहार के बाद ही अद्वैत अनुभूति होगी? ऐसा क्यों है कि इंद्रिय जनित जो विद्या है, इंद्रिय मन और बुद्धि से जनित जो विद्या प्रकट हो रही है, जिसका अनुभव हमें हो रहा है, वह जो विद्या है वह अद्वैत अनुभूति में बाधक क्यों है? क्योंकि संसार की जो पंच ज्ञानेंद्रियों से अनुभव गम में आने वाली यह जो विद्या है, यह जो अविद्या है या माया है, वह सब असत्य है, मिथ्या है। मिथ्या है। मिथ्या मतलब उसका स्वरूप वैसा नहीं है जैसा वो हमें इंद्रियों से दिखाई दे रहा है या जैसा हमें इंद्रियों से अनुभव गम हो रहा है, उस अद्वैत का वैसा स्वरूप नहीं है। वह तो विकल्प से परे, वह तो निर्विकल्प भावातीत तत्व है जो हमारे इमोशंस और फीलिंग से कोई संबंध नहीं रखता। वह बियॉन्ड भावनाज है, बियॉन्ड थॉट्स है। वो ब्रह्म जो है, हम पूरी तरह से जब एकाग्र हो जाते हैं, अपने सारे विचारीय शक्ति को, सारे मन की शक्ति को हम फोकस कर देते हैं और दूसरे विचारों को ग्रहण करने में अपना समय बर्बाद नहीं करते, तो उस अवस्था में अद्वैत अनुभूति संभव हो पाती है जब इंद्रिय जनित, बुद्धि जनित विद्या का संहार हो जाए, उसका निरोध हो जाए, योगश्चित्त वृत्ति निरोध, चित्त वृत्तियों का निरोध हो जाए, मन पूर्णतः शांत हो जाए।
तब निश्चय ही जाकर जब ऐसी शांति और ऐसा निरोध मिल जाता है कि मन शांत हो जाए, तब निश्चय ही जाकर अद्वैत अनुभूति कर पाना संभव हो पाएगा। नहीं तो विद्या के चक्कर में और बहुत सारी इंद्रिय अनुभूतियों और बुद्धियों के चक्कर में हम संसार को भी स्वप्न के मानिंद ही देखते रहते हैं। संसार को भी स्वप्न की भांति मोहित होकर हम देखते रहते हैं, लेकिन जब विद्या का संहार कर कर जब ब्रह्म विद्या प्रकट होती है तो वह हमें अद्वैत का ज्ञान करा देती है, अद्वैत की ओर हमें ले जाती है, अद्वैत की साधना हमसे करवाती है। ठीक है, तो हमें ये समझने की आवश्यकता है, ये हमें समझने की आवश्यकता है। तो इसीलिए जो अविद्या का विषय है, जो सांसारिक विद्या का विषय है, उसके संहार की बात यहाँ पर की जा रही है। जो इंद्रिय जनित सेंसुअल विद्या का विषय है, उसको संहार कर देने से मन से परे, बुद्धि से परे, जैसा कि निर्वाण अष्टकम में लिखा गया, मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम शिवोहम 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 शिवोहम। मन से परे, बुद्धि से परे, अहंकार से परे, चित्त से परे, मनोबुद्धि अहंकार चित्तानि नाहम, ना मैं मन ना मैं बुद्धि ना अहंकार ना चित्त, इन्हीं से तो विद्या का संकलन होता है। लेकिन इन सबसे परे जो ब्रह्म है वह भावातीत, वह अहंकार से परे, उसका अनुभव मुझे हो जाता है। वहां जाके ब्रह्म विद्या प्रकट हो जाती है और जो विद्या है उसका संहार हो जाता है। ठीक, तो हमें इस प्रकार से विचार करते हुए इस विषय को समझना चाहिए कि अद्वैत अनुभूति कब होती है, क्योंकि अद्वैत में कोई भेद नहीं है, क्योंकि जहां भेद होगा वहां अद्वैत टिकेगा नहीं, वहां तो कई चीजें बन जाएंगी फिर, तो फिर अद्वैत कैसे बोलोगे? अद्वैत में कोई भेद नहीं है, अद्वैत में कोई अंतर नहीं है, अद्वैत में कोई परेशानी नहीं है। तो जो अद्वैत है वो शब्दातीत भावातीत अवस्था में DHYAN YOG के द्वारा प्राप्त होता है। DHYAN YOG के द्वारा वह प्राप्त होता है अद्वैत। तो इसीलिए हमें अद्वैत को जानना है, और अद्वैत को जानने के लिए जो सांसारिक चीज़ें हैं वो बाधा उत्पन्न करती हैं। शुरू में चलिए प्रेरणा देने के लिए विचार भी अच्छे हैं, लेकिन वो बाधा उत्पन्न करती हैं।
और अंततः हमें अपना परिवर्तन करना पड़ता है। उस बाधा से मुक्त होने के लिए हमें और अधिक अंतर्मुखी होना पड़ता है, और अधिक साधना की ओर आगे बढ़ना पड़ता है, और अधिक शांत होना पड़ता है, और अधिक प्रणव साधना और DHYAN YOG करते हुए हम उसी ब्रह्म में लीन होते हैं। तो ऐसा ही प्रयास हमें करना चाहिए और ऐसी प्रकार से ब्रह्म अनुभूति और अद्वैत अनुभूति की यहाँ चर्चा हो रही है। चलिए आइए इसी के साथ आगे हम देखते हैं आपके कमेंट्स। नवजोत नाथ जी बहुत अभिनंदन है, कमलेश खैरनर, रविंद्र मकवाना, सीताराम माली, जितेंद्र साहू, अवनी प्रधान जी, नवजोत नाथ, हरीश डंगवाल, रूपलाल विश्वकर्मा, विष्णु चंद्र मौर्य, रमेश पेशवानी, आशा रानी, गणेश पवार, राम गोपाल जांगीर जी, गोविंद प्रसाद नीमा, सतीश मास्टर, उषा श्रीवास्तव, कन्हई कुमार, नवजोत नाथ। युधिष्ठिर ने जब हिमालय पर्वत से स्वर्ग गई तब वह कौन सा सर्ग था? सर्ग क्या था? राम गोपाल जांगीर जी, साक्षी और ब्रह्मा क्या फ़र्क है? साक्षी देखता रहता है, ब्रह्म नहीं देखता, इसमें क्या फ़र्क है? जी हाँ, साक्षी और ब्रह्म में तो फ़र्क है। साक्षी अवस्था है, तुरीय अवस्था है, और ब्रह्म तो तुरीयातीत है। शिवा शर्मा, राम प्रकाश, रचना जी, ए के त्यागी जी, रतन सिंह जी, विनोद कुमार सूद, ब्रह्मपाल कुमार, अमन कक्कर, राम लखन राजपूत, अशोक रावल, विनोद कुमार शर्मा, आदि कुशवाहा। क्या सांख्य योग पुरुष प्रकृति डुअलिटी के अंडर है या नॉन डुअलिटी के अंदर है? सांख्य योग जो है वो पुरुष प्रकृति के संयोग से सृष्टि की चर्चा करते हुए अंततः वह डुअलिटी की चर्चा करते हुए अंत में नॉन डुअलिटी की चर्चा कर देता है कि एकमात्र पुरुष ही है। ठीक ऐसे है। हाँ, लेकिन जो कंप्लीट डिस्कशन चलता है वो कहीं ना कहीं डुअलिटी के अंदर में ही चलता है, क्योंकि संसार द्वैत है। यह भावनात्मक जगत को सबने द्वैत माना है, अद्वैत इससे परे है। ये संपूर्ण जो सेंसुअल वर्ल्ड है वो डुअल में ही है, डुअलिटी के अंदर ही आएगा। तो इसलिए प्रकृति की जब चर्चा होगी तो डुअलिटी के अंदर होती है। डुअलिटी एंड ट्रिनिटी भी आता है। ट्रिनिटी मतलब त्रैतवाद, रजोगुण, तमोगुण, सतोगुण, इन्हीं से सारा संसार अस्तित्व में आ रहा है, तो इनकी ट्रिनिटी भी चलती है। फिर नीतीश सिन्हा जी, आदि कुशवाहा जी, यदि आत्मा शुद्ध है, ज्ञान स्वरूप है और उसमें अविद्या कहाँ से प्रकट हो गया? कहाँ कहाँ कब बताया गया कि आत्मा में अविद्या प्रकट हो गया? अविद्या तो मन में है, बुद्धि में है, चित्त में है, आत्मा में कहाँ हुआ? जगत नारायण जी, वीरेंद्र मिश्रा जी, रचना जी, क्या निर्जला एकादशी है और इस दिन अन्न जल नहीं लिया जाता है? गंगा दशहरा बताते हैं आज। जो लोग व्रत नहीं रखते उनके जीवन पर भी इसका प्रभाव पड़ता है, इतना ही प्रभाव पड़ता है कि उसका लाभ वो नहीं उठा पाते। बस जीवन जो चलता है वो चलते रहता है। अगर करते हैं तो कुछ लाभ भी मिलेगा, कुछ पुण्य भी मिलेगा। नाम नरसा राम जी, आदि कुशवाहा जी, जलाराम रैका, अमन कक्कर गुरु जी, मंत्र साधने की कृपा एक मंत्र लेकर अभ्यास की विधि बता सकते हैं प्लीज? अब अलग-अलग व्यक्ति के साथ अलग-अलग समस्याएं हैं, किसको क्या मंत्र चाहिए, किसको कैसा मंत्र सही रहेगा, ये एक अलग-अलग विषय है, ठीक है। तो ये आपका व्यक्तिगत विषय है, तो व्यक्तिगत रूप से एक बार आप प्रश्न कर लीजिए इसका कि मंत्र साधने का क्या है। और मंत्र के बारे में भी DHYAN YOG COURSE में बताया जाता है। और DHYAN YOG COURSE जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो इस नंबर पर ज्वाइन करेंगे। तो DHYAN YOG COURSE से ही ये मंत्र जाप का विषय भी स्पष्ट होता है, ठीक है। फिर तो 14 जून से ये कोर्स शुरू हो रहा है, प्राकृतिक चिकित्सा, नेचुरोपैथी और DHYAN YOG COURSE, online meditation course है ये। यदि आप इसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। आज 9 तारीख हो गया है, 14 तारीख से कोर्स शुरू हो जाएगा और ज्वाइन कर लीजिए। उसके जो भी लिस्ट हैं वो तैयार होनी शुरू हो गई, क्योंकि लोगों ने ज्वाइन करना शुरू कर दिया। तो आप अगर नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए अगर करना चाहते हैं तो। तो यह सब विषय हम समझे थोड़ा सा और हमारे लिए सरल होगा। चलिए, तो इसी के साथ आज अभी विराम देते हैं, कल फिर मिलते हैं लाइव चर्चा में 9 बजे।